आज से हम अपना क्लास 10 मैट्स इसका जो रेगुलर वर्क है वो शुरू कर रहे हैं और आज के इस वी रेक्चर में हम एक्सटाइज 1.1 के लिए बेसिक करेंगे शुरू करते हैं चैक्टर फरस्ट जिसका नाम है रेयर नंबर्स एक्सटाइज 1.1 के लिए बेसिक और एक्सटाइज 1.1 में जो हमारा टोपिक है वो है यूकलीड डिविजन लेमा तो एक बार स्टेटमेट समझते हैं यहाँ पर at Euclid division lemma for the two positive integers for the two positive integers A and B there exist unique integers there exist unique integers Q and R satisfying A is equal to B Q plus R और जो ये R है वो कैसा है जीरो से तो ग्रेटर है या इक्वल भी हो सकता है जीरो से ग्रेटर है या इक्वल भी हो सकता है और B से रहसे तो ये Euclid division lemma की statement है ये statement थोड़ा सा आपको अजीब लगी होगी काफी इसमें ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या कह दिया लेकिन अगर इसको हम ध्यान से देखें तो इसमें कुछ भी ऐसी नई बात नहीं कही है जो आपने पहली न पढ़ रखें आपने इस चीज़ को आप इवन second class से पढ़ते हुए आपने इस चीज़ को आप हम थार्टीन को फाइल से डिवाइड करते हैं तो हम कुछ इस तरह से चलते हैं यह हमारे पास थार्टीन है फाइल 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 तूजा 10 और यह हमारे पास 3 यह हमारे पास situation यह तो आप second class से करते हुए आ रहे हैं इसमें कुछ भी नई बात नहीं है अब आप देखें कि जो यह 13 है यह जो हमारे पास 13 है 13 यह 5 multiplied by 2 5 multiplied by 2 5 multiplied by 2 और प्लस 3 5 multiplied by 2 5 तूजा 10 और 3 तो 13 हमारे पास यह complete हो जाते है अब इसको थोड़ा सा और elaborate करते है तो अगर हम कहें अगर हम कहें कि यहां पे जो यह 13 है यह है dividend यहां पे जो 5 है वो है divisor यहां जो 2 है वो है quotient और सौन करने की बाद जो हमारे पास बच गया वो है remainder यह आपके पास terms है तो आप देखेंगे कि जो dividend है dividend that is equal to divisor divisor multiplied by quotient multiplied by quotient plus remainder यह होता है हमारे पास अब वो यह कह रहे है अब आप जहांसे देखराएं कि थार्टीन और 5 ह हमारे पास 2 positive नंबर थे थार्टीन और 5 हमारे पास 2 positive नंबर थे यह हमारा A है और यह हमारा B है तो जब हमने A को अंदर लिखा और B से जब उसको डिवाइड किया, तो हमारे पास situation क्या आई, कि कुछ ने कुछ पोशन आया होगा, पोशन हमारे पास कितना आया, तो जो हमारे क्यों है, यहां पर मिल देते हैं, कि जो A है, A is equal to 30, B is equal to 5, जो क्यों है, वो हमारा कितना है, 2, यह हमारा क्यों है, और जो सोल करके हमारे पास आजाएगा, वो रिमेंटर है, वो र है, तो R की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, R की वैल्यू तो भी आई, 3, तो यहीं तो है, यहीं तो बात क्यारा कि हमारे पास दो नंबर है, है हमारे पास तो नुम्मल है उन में से जो बड़ा है उसको हमने A माल लिया और जो छोटा है उसको हमने B माल लिया तो हमारे पास टू पोजिटिव इंटीजर्स है उन में से बड़े वाले को हमने A माल लिया और छोटे वाले को हमने B माल लिया तो जब A को B से डिवाइड कर रहेंगे कुछ ना कुछ तो कोशाट आएगा एली उसको क्या हुआ लिया और कुछ ना कुछ रिमेंडर भी बचेगा है रिमेंडर जीरो भी हो सकता है ज्यादा तो हो नहीं सकता ज्यादा तो यहीं बात यहांकर देखी हुई है कि जो यूपिलिट डिविजन लेमा है यहीं है कि भी नहीं बात नहीं है यह जो आप थार्ड कलास से पढ़ते आ रहे हो इसी को यूपिलिट डिविजन यूपिलिट से डिविजन लेमा कहा गया है यहीं हाडा यूपिलिट डिविजन लेमा है इसमें कुछ भी नई बात नहीं है यहां पर यह वर्ड है लेमा लेमा का मतलब है वाले पास एक ट्रू स्टेट्मेंट एक पुरूवन स्टेट्मेंट एक ऐसी स्टेट्मेंट जिसको हम सत्या कतल भी करने देए जिसका जो उस के मैं जो प्रयोग हैं दूसरी स्टेटमेंट को पुशन करने के लिए करते हैं horrorie यह statement है Euclid division lemma अभी इनको बिल्कुल क्रियर होगी फॉर थू पॉस्टिव इंटियर तो कुछ भी हमें division कर गी है division से सब्सक्राइब कुछ भी division कर गी है तो हमारे पास two positive integers हैं क्या होगा हमारे पास there exist unique integer क्या हो एंड आर कुछ ना कुछ क्या हो है आर की तो वैल्यू कुछ ना कुछ मिले गी है अभी उसको कैसे लिख सकते हैं a is equal to b क्या हो प्लस आर लिख सकते हैं यही है dividend that is equal to divisor multiplied by quotient plus remainder लिख सकते हैं और जो यह remainder है और कर देदा जीरो भी हो सकता है लेकिन जो डिवाइजर हे उससे चोटा हुआ प्यारे वह यह है हमारे पास यूपलिड डिविजिन लिव्ग इसके बात आगे बढ़ते हैं इसके भी योड की कहां पर इस बिप्र्यामा रहा का अंग करने के विए gefार दुस्था हमारा आपर व्यूग है य्वे करने के विए तो हमारा फ्यूप करने के वे lumière उक्रेंट्यू यूपलेट्स डिविजन अल्गोरिधम यूपलेट्स डिविजन अल्गोरिधम इसको समझते हैं अल्गोरिधम का अर्थ होता है Step by step procedure to solve a particular problem algorithm होता है steps कोई steps है जो use करते हैं किसी problem को solve करने में और यहां पे जो यूपलेट्ट्र डिविजन अल्गोरिधम है उसका जो use करेंगे हम क्या करेंगे इसका जो यूज है हम किस लिए करेंगे टू नंबर्स का एच्च फाइंड करने के लिए हम इसका यूज करेंगे तो एक्जेम्पल से समझते हैं इस वाग को किस तरह से हम यूकलिट डिविजन अल्गोरिदम का यूज करेंगे हम यूकलिट डिविजन अल्गोरिधम यूज को स्टैप बाइन स्टैप इंस्ट्रक्शन यूकलिट डिविजन अप्लाई करेंगे एड़ेऊ करने के विए बीट्विन चूना पश्फ है कि स्लूशिंट की और हम बार को वाद पूंज्ट कि करतते हैं तो इस तरा से कर सकते हैं कि यूज और इसकेलिकों कर सकते हैं कि यूज Euclid's division algorithm to find to find the HCF of HCF of 135 and 225 हमे HCF 5 करना है Euclid algorithm का use करके 135 का 225 का अब इसके solution की अगर हम बाग करें यहाँ पर तो सबसे कहले आप देख ले हैं कि two numbers पूं को न से है solution given numbers are 135 and 225 तो यह number हमारे पास given है अभी आप इन दोनों में से यह देखो कुणसा गेटर है इन दोनों में से गेटर है हमारे पास 225 225 is greater than 135 टेक A is equal to 225 and B is equal to 135 and by using दिविजन और कि युफित डिविजन लय आद युवड दिविजन लेम वुज करके अब देखें के कि सरस्टोफ करें अब युवड पीश्य लेमें हमारे पास क्या है ज्रेटर है उसको अंदर ली दिया और जो रह से है उसको स्माला न्हीं को बाहर होती है 135 बंजा 135 यह इसमें सबाइस करते है 09 और यह 0 तो यह रह गया हमें पास 90 तो हमारा step first क्या हो गया step first step first क्योंकि जो यूपलेट इमिजिट अलगरिदम है वो क्या है steps है step by step instruction to solve a particular problem तो problem क्या रहा है कि हम HCR point कर रहे है तो step first क्या हुआ हम 225 225 इसको रिख सकते है 135 multiplied by 135 multiplied by 1 plus 90 तो यह हमारा step को first हो गया step by step चल रहे है हमें क्या करना है HCR point अब second step पे आजो अब देपर इन दोलो नंबर की बात करेंगी अब 135 और 90 में से 90 लेस है और 135 बेट है तो आपके बाद 90 को बाहर निकार देंगे और 135 को अंदर यह 0 आप यहां से step second again for the same process step second step second है हमारे पास अब की काम किसके लिए करेंगे 135 मिलिए तो 135 that is equal to 90 multiplied by 1 90 multiplied by 1 plus 45 यह हमारे पास होगे step second अब फिर आगे बढ़ते में जब चलते हैं कि जब चलते हैं कि जब चलते हैं कि जब चलते हैं अब हमारे पास आजाएगे step third step third क्या होगे हमारे पास step third step third में आगे हमारे पास 90 that is equal to 45 multiplied by 2 और plus 0 तब तो चलता हमें जब तक zero नहीं आए जिरो आगे हमारे पास अब zero कौन से case में आया जिरो होगे पास कौन से case में आया जब हमने 45 से divide किया तो जिरो आया यहां पर है यह 45 हो यह पर यह तहेंगे जिस पर divide करने से यह 0 आया है वही हमारा है XF, So XF of 225 and 135 that is equal to 45 तो यह हो है पास स्का अंशार नहीं पर इस तरह से आप Euclid Division Algorithm यूज करेगी तरह की आपर step by step आपर स्क्राइब हरे में पर यहां प्रसार करने के लिए यहां पर यहां पर हमारे पास 3 steps बनें, ऐसा भी हो सकता जी, एक step में हो जाएं, ऐसा भी हो सकता कि 2 steps में सोल हो, ऐसा भी हो सकता कि 10 steps हो जाएं, तो यह depend करता है न, आपके पास numbers कैसे हैं, लेकिन बार बार आप क्या करेंगे, Uplid Division Lemma है जो, उसका बर-बर बियो करते रहेंगे तो स्क्राइब बनते चलेंगे तो हमारा एक अल्गोरिद्म थ्यार हो जाएगा और जिससे हमारे पास क्या आजएगा आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही इसमें हमने यूकलिड डिविजन लेमा के बारे में सीखा और किस तरह से यूकलिड डिविजन लेमा का यूज करके हम एक्षिया पाइंड करते हैं यानिके यूकलिड डिविजन अल्गोरिद्म के बारे में सीखा साथ ही जाना कि लेमा क्या होता है और जो अल्गोरिधम है वो हम किसे करते हैं तेहरे बच्चों आज के इस वूडियो लक्चर में इतना ही थैंक यू वेरी मुच